हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की लाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम फिफ्थ क्लास के सब्जेक्ट English का Lesson 12 The Unlucky Face में आने वाले Vocabulary part को अच्छी तरह से सॉल्व करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें। एक और बात, अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Let's start Vocabulary part. ये पेज नंबर 119 से स्टार्ट है। देखिए यहाँ दे रखा है read the following sentence from the story. Story से जो है नीचे दिए गए सेंटेंस को पढ़ें, यानी स्टोरी से ही ये सेंटेंस दिए गए हैं। यहाँ पर देखिए, it was said that anyone who saw his face would go without food that day. इसमें कहा है कि ऐसा कहा जाता था कि कोई भी आदमी अगर उसका चेहरा देख लेता था तो सारा दिन उसे भूखा मरना पड़ता था, यानी उसे खाना नहीं मिलता था, बिना, बिना खाना खाने के ही रहना पड़ता था। अब इसने कहा in this sentence the words in bold anyone and without are formed by joining two words. इसने यहाँ पर कहा है कि इस वाक्य में जो वर्ड्स दे रखे हैं बोल्ड में, यहाँ देखो ये बोल्ड दे रखा है ना, एक एनीवन है एक है विदाउट, ये दोनों ही वर्ड जो है वो दो वर्ड्स को ज्वाइन करने के बाद बने हैं। दो वर्ड्स को कैसे ज्वाइन करने के बाद बने हैं ये पता है? देखो जैसे एनी प्लस वन ये बन गया एनी वन, और विदाउट था ना वो विद प्लस आउट ये बन गया विदाउट। तो इस तरह से ये दो शब्दों को जोड़कर एक शब्द बनाया गया है, यहाँ पर ऐसा कहा है इसने। और these are called compound words, ऐसे वर्ड्स को compound words कहा जाता है बच्चों। दो शब्दों को मिलाकर जब एक शब्द बनाते हैं तो वो compound words होते हैं। Now form compound words by using words from the box. अब इसने कहा है कि बॉक्स से कुछ ऐसे ही वर्ड्स यूज करके आपको compound words जो है वो बनाने हैं। तो यहाँ पर देखो ये बॉक्स दे रखा है, इसमें कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, और यहाँ पर भी देखिए एक बार हेड दे रखा है जैसे, तो ये बन जाएगा हेड लाइंस। अब यहाँ से हम लाइंस ले लेंगे, हेडलाइन बन गया। पास, पास के लिए हम वर्ड ले लेंगे यहाँ से, तो ये पासवर्ड बन गया। इसी तरह से white, white wash, home, home made, child, child के साथ हुड लगा दिया, बन गया चाइल्डहुड। टाइम, इसके साथ हम टेबल लगा देंगे तो टाइम टेबल बन गया।
World wide, world wide, world के साथ वाइड लगाने से बना है। एनीथिंग, यहाँ देखिए एनी के साथ थिंग लगा दिया, एनीथिंग बन गया। एवरी डे बन गया, ठीक है। तो इस तरह से हमें ये compound words बनाने थे जो मैंने यहाँ पर बना रखे हैं। सभी बच्चे इसे अपनी कॉपी में भी लिखेंगे और इसे याद भी करेंगे। अब आगे देखिए, आगे है make as many compound words as you can by combining words from the box. अब इसने कहा है कि बॉक्स से जो है वर्ड्स लेकर, बॉक्स में जो वर्ड्स हैं उनके कंबाइनिंग वर्ड्स आप जितने भी बना सकते हैं उतने compound words जो है वो आपको बनाने हैं। One has been done for you, एक आपको बनाकर दिखाया भी गया है। तो सबसे पहले तो बॉक्स को देखिए बच्चों, ये बॉक्स दे रखा है और इसमें कुछ वर्ड्स दे रखे हैं जिनको कंबाइन करके हमें जो है नए वर्ड्स बनाने हैं, compound words बनाने हैं। जैसे कि है न्यूज़, अब न्यूज़ ले लेते हैं। न्यूज़ जो है बनाकर भी दिखाया गया है। न्यूज़ के साथ हम पेपर अगर जोड़ देंगे तो ये बन जाएगा न्यूज़ पेपर। अब इसी तरह से है जैसे कि है ग्रैंड ले लेते हैं, ग्रैंड मदर, ग्रैंड के साथ डॉटर, ग्रैंड के साथ जैसे कि हम फादर जोड़ दें तो ग्रैंड फादर बन जाएगा, सन जोड़ दें तो ग्रैंड सन बन जाएगा। इस तरह से बनाना। जैसे कि अब है एनी, एनी के साथ जैसे एनी वन ये बन जाएगा, सम के साथ वन लगा दें तो सम वन बन जाएगा। और इसी तरह से अब जैसे हम लेते हैं ये डॉटर है ना, तो ग्रैंड और डॉटर, तो ये ग्रैंड डॉटर बन जाएगा, ठीक है। इसी तरह से हमें और compound words बना सकते हैं, इसमें काफी बनेंगे। यहाँ देखिए ये मैंने बना भी रखे हैं, जैसे newspaper, grandmother, toothbrush, anyone, wherever, something, anywhere, grandfather, granddaughter, grandson, however, keyboard. तो इस तरह से जो है ये थोड़ा क्लोज क्लोज ही लिखने हैं बच्चों। जैसे यहाँ पर ग्रैंडसन में थोड़ा सा गैप दे रखा है ना मैंने, ऐसा कुछ नहीं होगा, ये बिल्कुल क्लोज क्लोज जो है वो आपको लेटर्स लिखने हैं। अब आगे देखिए, आगे है रीड द फॉलोइंग वर्ड्स, नीचे दिए गए वर्ड्स को पढ़ें। अब यहाँ देखो नीचे दे रखा है, एक तो दे रखा है डिसोबे, यहाँ पर दे रखा है इम्पॉसिबल और ये है unlucky. They begin with prefixes dis, im and un as shown below. इसने कहा है कि ये जो है प्रीफिक्सेस से शुरू हुए हैं। प्रीफिक्सेस यानी कि ये है डिस, इम और अन, जैसा कि नीचे दिखाया गया है। ये प्रीफिक्सेस लगकर जो है वो उनसे ही, प्रीफिक्सेस से ही शुरू होने वाले शब्द हैं। प्रीफिक्सेस क्या होता है सबसे पहले तो ये समझिए बच्चों।
प्रीफिक्स का मतलब होता है उपसर्ग। हिंदी में इसको उपसर्ग कहा जाता है, यानी आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, प्रीफिक्स प से शुरू होता है, यानी पहले जो है जुड़ने वाले शब्द, जो शब्द के आगे जो शब्द लगते हैं उनको प्रीफिक्स कहा जाता है। तो अब जैसे कि डिसओबे, तो ओबे से पहले लग गया है डिस, तो बन गया डिसओबे। पॉसिबल, पॉसिबल से पहले इम लग गया तो ये बन गया इम्पॉसिबल। और लक्की, लक्की से पहले अन लग गया तो ये बन गया अनलक्की। एक और बात यहाँ पर ध्यान दीजिए बच्चों, जब भी हम ये प्रीफिक्स लगा रहे हैं तो इनके लगाने से जो भी वर्ड है ये वो उसका ऑपोजिट बन जाएगा। जैसे कि ओबे, ओबे होता है आज्ञा का पालन करना, लेकिन डिस और आगे लग गया तो ये हो गया डिसओबे, यानी कि आज्ञा का उल्लंघन करना हो गया ये। और इसी तरह से ये पॉसिबल होता है कि कोई बात संभव होना, यानी कि पॉसिबल, इम्पॉसिबल यानी असंभव, तो ये बिल्कुल इसका ऑपोजिट बन गया है ना। इसी तरह से ये है लक्की, लक्की जो है वो होता है भाग्यशाली, और अनलक्की बन गया तो ये बन जाएगा दुर्भाग्यशाली। अब आगे इसने कहा make the opposites of the following words by adding appropriate prefixes. अब इसने कहा है कि उचित प्रीफिक्स यानी उपसर्ग का ऐड करके नीचे दिए गए जो शब्द हैं उनके ऑपोजिट बनाओ। तो यहाँ देखो, इसने यहाँ पर दे रखा है, एक और बात दे रखा था, दे रखी है इसने, put them in the appropriate column, और उन्हें उचित कॉलम में भी रखो। तो सबसे पहले यहाँ देखो एक बॉक्स दे रखा है और इसमें कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, इनको हमें ऑपोजिट बनाना है सही ढंग से प्रीफिक्स यूज करके। अब जैसे कि ये कनेक्ट है, कनेक्ट में हम डिसकनेक्ट बना सकते हैं, है ना। यहाँ पर डिस दे रखा है, इम दे रखा है और अन दे रखा है, यानी ये तीन कॉलम दे रखे हैं, डिस, इम और अन। तो इसी तरह से डिस के साथ कौन-कौन से वर्ड लगेंगे तो वो मैं समझा देती हूँ। जैसे कनेक्ट है तो डिसकनेक्ट आ जाएगा, अब ऑनेस्ट है तो डिस के साथ ही लगकर डिसऑनेस्ट हो जाएगा। इसी तरह से प्रॉपर है, ये इम्प्रॉपर इसका ऑपोजिट हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि हैप्पी है, हैप्पी के साथ अन, हैप्पी से पहले अगर हम अन लगा देते हैं तो ये अनहैप्पी बन जाएगा। यहाँ पर देखो, अब इसको देखो एक बार आप, ये जो है मैंने कॉलम पूरे कर रखे हैं, एक बार समझा देती हूँ। कनेक्ट का से आगे जो है डिस लगा दिया तो डिसकनेक्ट बन गया। डिसऑनेस्ट, डिसकनेक्ट का क्या मतलब होता है बताओ? कोई चीज कनेक्ट ना होना। डिसऑनेस्ट होता है बेईमान और ऑनेस्ट होता है ईमानदार, ठीक है। अब ये है डिसग्रेस, और आगे है डिसअपियर, इसी तरह से अपीयर से पहले लग गया ना ये डिस, तो ये बन गया डिसअपियर, यानी अप्रकट, प्रकट ना होना, यानी ऐसे ही होता है। इम्प्रॉपर, अब देखो प्रॉपर से पहले इम लगा दिया तो इम्प्रॉपर बन गया, यानी कि प्रॉपर होता है उचित, इम्प्रॉपर होता है अनुचित। और इसी तरह से ये मॉर्टल से पहले इम लगा दिया, इमॉर्टल बन गया, इम्बैलेंस बन जाएगा, इमोरल बन गया। इसी तरह से हैप्पी से पहले अन लगाने से अनहैप्पी, अननोन, अनकाइंड, अनक्लीन, तो इस तरह से ये वर्ड्स बनेंगे बच्चों। Here are some more prefixes that are used to make opposites. In, er, ill. तो इसने कहा है कि यहाँ कुछ और भी जो हैं ज़्यादा प्रेफिक्सेस हैं जो इन, अर, इल ये जो है बना ऑपोजिट बनाने के लिए यूज किए गए हैं। जैसे कि देखो इनकरेक्ट, इनकम्प्लीट, इनविजिबल, तो यहाँ पर इनसे पहले इन जो है वो लगा दिया है तो ये भी ऑपोजिट बन गए हैं। इर्रेगुलर, इररिस्पॉन्सिबल, इरेलीवेंट, ये इर लगने से हुए हैं, ठीक है। अब जैसे कि रेगुलर होता है ना, इरेगुलर का मतलब हो गया अनियमित, रेगुलर नियमित होता है, ठीक है। अब जैसे कि है ये इलीगल, इल लगने से हुए हैं ये इलीगल, इलिटरेट, एलिजिबल, ठीक है। तो इस तरह से ये इनके ऑपोजिट बन गए हैं बच्चों। अब आगे इसने कहा है fill in the blanks with the opposite forms of the adjectives given in brackets. अब ये यहाँ पर कहता है कि ऑपोजिट फॉर्म के साथ आपको खाली स्थान भरने हैं। किसकी ऑपोजिट फॉर्म? एडजेक्टिव्स की। ब्रैकेट में दी गई जो एडजेक्टिव्स हैं उनकी फॉर्म से जो है आपको ऑपोजिट फॉर्म के साथ जो है खाली स्थान भरने हैं। यहाँ देखिए फर्स्ट दे रखा है Mandeep is weak in studies because he is dash regular in class. Mandeep study में, पढ़ाई में कमजोर है क्योंकि वह क्लास में रेगुलर, रेगुलर तो रेगुलर आता है जो हर रोज आता है, नियमित रूप से आता है वो होगा, लेकिन पढ़ाई में कमजोर इसीलिए है कि वो रेगुलर नहीं आता है, है ना, रेगुलर नहीं रहता, तो उसका बन जाएगा इररेगुलर। तो इर लग के जो है ऑपोजिट बनेगा बच्चों, तो यहाँ आएगा इररेगुलर, यानी I double R E G U L A R, ये बन जाएगा इररेगुलर।
अब आगे देखिए, आगे दे रखा है don't leave your work dash complete अपना काम मत छोड़ो। क्या? क्या नहीं छोड़ो बताओ? कंप्लीट तो पूरा करना होता है। तो क्या लगेगा इसके आगे कि ये ऑपोजिट बन जाए? बताओ बच्चों। हाँ इन लग जाएगा, यानी ये इनकम्प्लीट आएगा यहाँ पर। ठीक है? सभी बच्चे ये स्पेलिंग भी ज़रूर याद कर लें। ये भी ज़रूरी है बच्चों, इनकम्प्लीट। अब यहाँ आगे दे रखा है the teacher advised the child to improve his writing because it was dash legible. Legible दे रखा है। यहाँ पर देखिए इसने कहा है कि टीचर ने बच्चे को एडवाइस दी। क्या एडवाइस दी? अपनी लिखाई सुधारने की एडवाइस दी, क्योंकि इट वॉज़ लिजिबल, क्योंकि यह लिजिबल थी। क्या थी बताओ? लिजिबल का क्या बन जाएगा? हाँ बताओ, इलिजिबल। तो यहाँ पर आएगा इलिजिबल, ये देखिए। अब आगे इसी तरह से है, no one trust a dash honest person. No one trust a, कोई भी भरोसा नहीं करता पर्सन पर। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट पर्सन पर नहीं करता, क्या बताओ? ऑनेस्ट होता है ईमानदार, बेईमान पे नहीं करता ना, कोई भरोसा बेईमान पे नहीं करता। तो ऑनेस्ट का यहाँ पर बताओ क्या आना चाहिए बच्चों? हम्म ऑपोजिट डिस, डिस लगने से जो है वो बनेगा ये डिसऑनेस्ट और ये बन जाएगा बेईमान। ईमानदार का उल्टा हो गया कि कोई भी आदमी बेईमान पर भरोसा नहीं करता। आगे है I am dash able to come to school today because of my sickness. मैं आज स्कूल में आ नहीं सकता, आने के योग्य नहीं हूं मेरी बीमारी के कारण, क्योंकि वो बीमार है इसलिए वो स्कूल नहीं आ सकता। तो यहाँ पर बताओ एबल, एबल तो योग्य होता है और इसने कहा है मैं अयोग्य हूं, यानी कि अनेबल हूं। तो अनेबल के लिए बताओ बच्चों क्या आएगी? अन लिख देंगे एबल के आगे, है ना, और ये बन जाएगा unable. I am unable to come to school today because of my sickness, यानी मेरी बीमारी के कारण आज मैं स्कूल आने के योग्य नहीं हूं। आगे है कि इफ यू वर्क हार्ड, यदि तुम कठिन परिश्रम करते, नथिंग इज डैश पॉसिबल, तो कुछ भी पॉसिबल नहीं होता या इम्पॉसिबल, क्या आएगा बताओ? कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, यानी हर चीज पॉसिबल है अगर आप जो है कठिन मेहनत करें तो ये आ जाएगा यहाँ पर इम्पॉसिबल।
अब आगे दे रखा है write words with the same sound but different in meaning and spelling. इसने कहा है कि सेम साउंड के वर्ड्स लिखने हैं आपको, लेकिन ऐसे वर्ड होने चाहिए वो जो मीनिंग भी डिफरेंट हो और उनकी स्पेलिंग भी डिफरेंट हो, लेकिन साउंड में सेम दिखते हो। पता है ऐसे भी कुछ वर्ड होते हैं बच्चों कि जिनकी साउंड सेम आती है लेकिन उनका अर्थ भी कुछ अलग होता है, उनकी स्पेलिंग भी अलग होती है। One has been done for you, एक आपको करके दिखाया गया है। यहाँ देखो हॉल, ये भी हॉल, दोनों को हॉल पढ़ेंगे, लेकिन स्पेलिंग में भी देखो अंतर है और इनके मीनिंग में भी अंतर है। अब जैसे कि ये हॉल, हॉल का मतलब होता है पूरा और इसके होल का मतलब होता है कोई सुराख होना। सुराख होता है ना बिल, यानी कि जैसे चूहे का बिल होता है ना उसको होल बोलते हैं। अब इसी तरह से यहाँ दे रखा है बर्थ, और एक बर्थ ये है। ये बर्थ जो है, बर्थ का मतलब है यहाँ
बैठने का स्थान।
और ये बर्थ का मतलब है जन्मदिन। अब यहाँ पर है फेयर, और एक फेयर ये है बच्चों। ये जो F A I R fair होता है इसका मतलब होता है मेला, और F A R E fare का मतलब होता है किराया, भाड़ा। एक है ये नो और ये भी है नो, साउंड तो सेम है इनकी, लेकिन मीनिंग भी और स्पेलिंग भी दोनों ही अलग अलग हैं। नो मीन्स होता है जानना और इस नो मीन्स होता है नहीं। अब यहाँ पर दे रखा है बाय या बाय, तो ये बाय का मतलब होता है के द्वारा, यानी ये प्रेपोजिशन के रूप में यूज किया जाता है। लेकिन ये जो बाय है, B U Y, buy means होता है खरीदना, यानी सेल बाय वाला। अब आगे है जैसे न्यू और ये भी न्यू, इस न्यू का मतलब होता है नया और ये new K N E W new होता है जानना। सी, सी मीन्स होता है देखना, और यहाँ पर ये जो शी आएगा एस एच ई शी, इसका मतलब है वह, ये गर्ल के लिए यूज किया जाता है वह के सेंस में। अब आगे है हील और ये है हील, तो H E A L heel, heel का मतलब होता है चोट, घाव, और H double E L heel होता है एड़ी। अब यहाँ पर है made, M A D E, made means होता है बनाना, और M A I D maid means होता है मेड नौकरानी। अब ये है सेंट और ये भी सेंट ही बोला जाएगा। इस सेंट का मतलब होता है भेजना, और ये सेंट होता है जो सेंट स्प्रे करते हैं, परफ्यूम यानी कि वो सेंट है। अब ये देखिए वुड, और ये भी है वुड। इस वुड का मतलब है गागेगी के सेंस में आ जाता है ये, यानी कि विल जो है, विल का पास्ट है ये वुड, और ये वुड होता है लकड़ी।
ऑफ और एक है ये ऑफ। तो इस ऑफ का मतलब होता है स्विच ऑफ करना, जैसे बंद करना, और ये ऑफ है का, के, की। अब सो और ये है शो, तो ये सो होता है इसलिए, और इसका शो मतलब कि जैसे कि आ, ये मैजिशियन शो होता है ना, जैसे देखते हैं वो वाला शो। अब ये है मेड, मेड का मतलब नौकरानी, और मेड मीन्स होता है बनाना, बनाया। ये एक सेल है और ये भी सेल है। इस सेल का मतलब होता है नाव, एक जो नाव पे जो है नाव चलाते हैं वो वाला सेल, नाव चलाना यानी। और ये सेल, सेल का मतलब होता है सेल लगना, जैसे दुकान पर हम कभी जाते हैं तो कहते हैं यहाँ पर सेल लगी हुई है, तो वही वाली सेल। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसी चैप्टर का ग्रामर पार्ट सिखाने वाली हूँ, तो हम फिर मिलते हैं ग्रामर पार्ट में। तब तक के लिए बाय बच्चों।